Hello friends, RISHIKA GK GS में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए दस हज़ार One Liner Question की सीरीज लेके आए हैं, जिसके जरिए सभी विषयों को कवर किया जाएगा और ये Civics का पार्ट वन है। अगर इस सेशन की PDF चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल RISHIKA GK GS को ज्वाइन कर सकते हैं और मोर वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर वन, सर्वोच्च न्यायालय ने एक महत्वपूर्ण निर्णय में मुस्लिम पिताओं को भी आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के दायरे में ला दिया है। इस निर्णय में क्या कहा गया है? तो तलाकशुदा पत्नी के साथ रह रहे बच्चों के बालिग होने तक पिता पर उनके खर्चे की जिम्मेदारी होगी। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी पुनः कब और किस कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे? तो ये दूसरी बार अठारह सौ बानवे में इलाहाबाद अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता समाप्त करने का प्रावधान है? तो ये अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता समाप्त करने का प्रावधान है। अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत। Next, controller and auditor general कब सेवानिवृत्त होते हैं? तो ये नियुक्ति के छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु पूरी करने के बाद। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो ये राष्ट्रपति मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कराते हैं। किसी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? तो ये लोकसभा अध्यक्ष देते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है? तो ये संवैधानिक उपचारों के अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा कहा है। नेक्स्ट, किसी मंत्रालय के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने की स्थिति में क्या होता है? तो मंत्री परिषद से त्यागपत्र देना पड़ता है। राज्य सभी के द्विवार्षिक चुनावों की अधिघोषणा कौन जारी करता है? तो ये निर्वाचन आयोग जारी करता है। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा भंग कर सकता है? तो अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत राष्ट्रपति संविधान के अनुच्छेद के तहत लोकसभा भंग कर सकता है। किस संविधान संशोधन के द्वारा प्रीपर्स मान्यताएं एवं विशेषाधिकार समाप्त कर दिए गए हैं? तो ये छब्बीसवां संविधान संशोधन के द्वारा प्री बी पर्स मान्यताएं और विशेषाधिकार समाप्त कर दिए गए हैं। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुसूची में राज्यपाल, राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश आदि के वेतन दिए गए हैं? तो ये द्वितीय अनुसूची में इसका वर्णन किया गया है। राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने हेतु कितने दिन पूर्व उसे नोटिस देना होता है? तो ये चौदह दिन पूर्व इसे नोटिस देना होता है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है? तो अनुच्छेद चौवन के तहत राष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है। विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का कितना भाग विधानसभा में चुनकर आता है? तो एक बटा तीन भाग ये चुनकर आता है। नेक्स्ट, संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर में किसके बारे में चर्चा की गई है? तो ये मंत्री परिषद के बारे में चर्चा की गई है। किसी सदस्य द्वारा किसी अन्य सार्वजनिक महत्व के विषय पर विचार करने के लिए सदन की चल रही वर्तमान कार्यवाही बंद करने का प्रस्ताव क्या कहलाता है? तो इसे काम रोको प्रस्ताव के नाम से जाना जाता है। संविधान के सातवीं अनुसूची के अंतर्गत केंद्रीय सूची है जिसमें कितने विषय हैं? तो ये कुल संतानवे विषय हैं। पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट, पंचायती राज प्रणाली किस पर आधारित है? तो सत्ता के विकेंद्रीकरण पर आधारित है। भारत के प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष कौन थे? एम अनंत शयनम अयंगर थे। शिक्षा पहले राज्य सूची के अंतर्गत आती थी, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इसे समवर्ती सूची में लाया गया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा इसे समवर्ती सूची में लाया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? तो अनुच्छेद इक्यावन एक में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है। नेक्स्ट, संविधान के किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की श्रेणी से निकाल दिया गया है? तो ये संविधान के चौवालीसवें संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है। स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर थे, जिन्हें जीवी मावलंकर के नाम से भी जाना जाता है। जम्मू कश्मीर को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष दर्जा प्राप्त था? यहाँ है मिस्टेक है, तो ये अनुच्छेद 370 के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, जो कि हटा दिया गया है। नेक्स्ट, लोकसभा सदस्यों को शपथ कौन ग्रहण कराता है? तो राष्ट्रपति अथवा उसके द्वारा अधिकृत कोई व्यक्ति लोकसभा सदस्यों को शपथ ग्रहण करवाता है।
अप्रत्याशित व्ययों की पूर्ति के लिए भारत की आकस्मिक निधि से कौन धन निकाल सकता है? तो राष्ट्रपति धन निकाल सकते हैं। किस सामाजिक बुराई को दूर करने के लिए शारदा एक्ट बनाया गया था? तो बाल विवाह जैसे कुरीतियों को हटाने के लिए शारदा एक्ट लाया गया था। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो ये 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। नेक्स्ट, भारत के पहले उपराष्ट्रपति सॉरी उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। भारत में संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन किसके द्वारा होता है? तो ये राष्ट्रपति के द्वारा होता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष तथा अखंडता शब्दों को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया है? तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। किस किस चीज़ को? समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष तथा अखंड अखंडता, ये तीनों को बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। तो थैंक यू दोस्तों, आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें।